भाई मेरे बैक टू बैक जीत जारी है, बैक टू बैक आपको प्रॉफिट दे रहा हूं। वीडियो अगर वीडियो ही सिर्फ मेरा डेली का देख लेते हो तो सारे आपका डाउट क्लियर हो जाते हैं और पता चल जाता है मैच में मैच में क्या होने वाला है। पिछला मैच में मैंने सीधा बोल दिया था कि फर्स्ट बैट पे जो टीम आएगी बेनिफिट मिलेगी, और जो प्रॉफिट बैंगलोर देके गया वो लखनऊ नहीं। आप देख सकते हो शानदार काम चल रहा है, सिर्फ मेरा वीडियो देख के लोग बम्पर कमा रहे हैं। तो मैच नंबर 44 है यहाँ पे गुजरात वर्सेस दिल्ली का मैच है। आपको सारे वीडियो में अपडेट मिलेगा हर वीडियो की तरह। इस वीडियो में भी क्या होने वाला मैच हो, जहां पॉइंट टेबल पे फर्स्ट पोजीशन पे है अभी। और दिल्ली की बात करें, दिल्ली अभी पॉइंट टेबल पे सबसे लास्ट यानी दो विन के साथ दसवें पोजीशन पे है। इनका छह मैच बाकी है और देख सकते हो दिल्ली काफी स्ट्रगल कर रही है। और यहाँ पे जो कि गुजरात है, गुजरात कंटिन्यू पिछला मैच पिछला सीजन भी डिफेंडिंग चैंपियन रह चुकी है और इस सीजन भी फर्स्ट पॉइंट पे दबदबा कायम रखी है अपने आप का। तो GT vs dc का मैच है, Gujarat Titans versus Delhi Capital, first versus tenth और सुपर मैच होने वाला है, क्योंकि ये मैच 2 मई को ट्यूसडे को seven thirty PM Indian Standard Time में खेला जाएगा। और जो टीम यहाँ पे अभी तक जितने भी आईपीएल के मैच हुए हैं, जो टीम सेकंड बैट पे आई है उनका यहाँ पे पलड़ा भारी रखा है। नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। Link description box first comment दोनों जगह मैं अपने टेलीग्राम का दे दिया हूं, तो जाइए ज्वाइन होइए भाई मेरे। आप मेरे टेलीग्राम से बेनिफिट पाइए, वहां पे weekly match, demo match, free match आते रहते हैं। ये मेरा WhatsApp नंबर है 9319409525। मैच में किसी प्रकार डाउट हो, कुछ भी जानना हो, कुछ भी पूछना हो, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। थोड़ा क्लाउडली वेदर है लेकिन क्लियर है, लेकिन बारिश की संभावना नहीं है, बारिश की संभावना नहीं है इस मैच में। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे हेड टू हेड टीम जो कि टीम का रिकॉर्ड है, गुजरात जैसा कि मालूम इंट्रोड्यूस हुई थी 2022 में, तो पिछला सीजन एक मैच खेली थी जो कि एक सौ इकहत्तर डिफेंड कराई थी, और इस सीजन दिल्ली में मैच हुआ था एक सौ बासठ जो कि डीसी ने बनाया था और इसे चेस किया था। बाकी यहाँ पे इस वेन्यू पे एक भी मैच दोनों टीम ने नहीं खेला, लेकिन दिल्ली ने यहाँ पे दो मैच खेल रखा है, एक जीता है, एक दूसरे टीम के अगेंस्ट एक जीता है, एक हारा है। गुजरात ने यहाँ पे टोटल टोटल पांच मैच खेली है, पिछला सीजन फाइनल खेली थी, टोटल मिला के पांच मैच जिसमें से तीन गुजरात ने जीता है और दो हारा है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो यहाँ पे गुजरात लास्ट में केकेआर के अगेंस्ट जीत के आ रही है, फर्स्ट पोजीशन पे आ गई है, और दिल्ली यहाँ पे जो कि है लास्ट मैच हार के आ रही है हैदराबाद से, हैदराबाद से जीतने के बाद हैदराबाद से हार के आ रही है। अब सबसे इंपॉर्टेंट होता है भाई मेरे पिच कैसा बिहेव कर रहा है, यहाँ पे कैसा पिच होगा। देखो अभी तक तेईस मैच हो चुके हैं, नौ फर्स्ट बैट और तेरह सेकंड बैट, एक सौ पैंसठ का एवरेज स्कोर है, हाईएस्ट दो सौ चार जो कि ये भी चेस हो चुका है, कोलकाता नाइट राइडर ने चेस किया था। राजस्थान वाले एक सौ दो पे दस है जो कि लोएस्ट है यहाँ पे रिकॉर्ड। GT वर्सेस एमआई का जो कि आपको चार मैच इस सीजन हुए हैं ipl 2023 में, जो कि देख सकते हो दो सौ सात जीटी ने डिफेंड करा है एमआई के अगेंस्ट, जीटी ने एक सौ सत्तर चेस करवाया, राजस्थान ने चेस किया था, काफी शानदार मैच हुआ था। gt vs केकेआर की बात करें दो सौ चार कोलकाता ने चेस किया था। सीएसके वर्सेस जीटी की बात करें जो कि एक सौ अठहत्तर रन लगा था, जो कि यहाँ पे जीटी ने पहला ही मैच था, ओपनिंग मैच था, चेस किया था। तीन चेस हो चुके हैं ऑलरेडी इस मैच में, एक यहाँ पे दो सौ सात हाई स्कोरिंग जो कि अभी तक का है और ये डिफेंड हुआ है, ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे एक सौ नब्बे प्लस स्कोर चांसेस है डिफेंड होने के, ताकि 190 से बिलो स्कोर यहाँ पे चेस होने इजी है। लेकिन डीसी के मुकाबले डीसी अभी उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करे, उतनी अच्छी टीम नहीं दिख रही है, तो यहाँ पे स्कोर थोड़ा वेरी कर सकता है। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, ड्यू यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल निभाएगा चेसिंग के लिए। टीम जो भी सेकंड बैट पे आएगी, कुछ भी 175 प्लस स्कोर यहाँ पे देखने को मिलेगा फर्स्ट इनिंग में। स्पिन डेथ, स्पिन और पेसर, पेसर यहाँ पे डेथ ओवर पे और, और पावर प्ले में अच्छे विकेट लेते हुए निकालते हुए नजर आएंगे। स्पिनर, स्पिनर सेकेंड इनिंग में थोड़ा अपने अटैक में आएंगे, यानी कि पावर प्ले के मिडिल ओवर में जो कि स्पिनर कराएंगे पावर प्ले, और पंद्रह, छह से पंद्रह ओवर के बीच में स्पिनर यहाँ पे विकेट लेते हुए नजर आएंगे। पिच जैसे जैसे प्रोग्रेस होता जाएगा लेकिन स्लो होता जाता है, लेकिन ड्यू अगर आ जाएगा तो स्लो ये कोई मायने नहीं रहेगा, रन अच्छा बनेगा, स्कोर अच्छा बनेगा। टीम न्यूज बता दें, गुजरात की तरफ से प्लेइंग इलेवन में कोई चेंजेस नहीं दिखने को मिलेगा। लास्ट सीजन साई सुदर्शन गुजरात के अगेंस्ट लास्ट बार मैच खेले थे तो उसमें काफी शानदार परफॉर्मेंस किए थे और यहाँ पे गुजरात को जीत दिलाई थी, एक पचास रन बनाए थे। दिल्ली की बात करें, एवरी मैच में प्लेइंग इलेवन, में प्लेइंग इलेवन हर बार चेंज कर रहे हैं, इनको जीत की जरूरत है। ऑलरेडी क्वालिफाइड रेस से भी बाहर इनको देखा जा रहा है, छह मैच बचे हैं, आठ मैच ऑलरेडी खेल चुकी है, छह मैच में जीतना इनको जरूरी है। प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगा गुजरात टाइटंस और यहाँ पे दिल्ली कैपिटल। विद्यमान साहब प्लेइंग इलेवन, शुभमन गिल जो कि ओपनिंग रहेंगे, अभिनव मनोहर, हार्दिक पांड्या, विजय शंकर, साई सुदर्शन, डेविड मिलर, राहुल तेवतिया, राशिद खान, नूर अहमद, मोहम्मद शमी, मोहित शर्मा, जोहुआ लिटिल। आपको ये कि प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगा जो कि परफेक्ट प्लेइंग इलेवन है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो दिल्ली की तरफ से डेविड वार्नर, फिलिप सॉल्ट पिछला मैच में पचास मार चुके हैं तो इनको ओपनिंग कराया जा रहा है। पृथ्वी शॉ तो अभी रेस्टेड है। Mitchell Marsh, Manish Pandey, Priyam Garg, Axar Patel, Ripal Patel, Kuldeep Sharma, Nortje, Ishant Sharma, Mukesh Kumar, Sarfaraz Ahmed, ये प्लेइंग इलेवन आपको देखने को मिलेगा। बारह प्लेयर ले रहा हूं कि ये लास्ट बारह वाला प्लेयर इंपैक्ट प्लेयर में स्विच होगा। अगर जीटी आती है सेकेंड बैट पे तो जोवा लिटिल यहाँ पे अब बॉलिंग फर्स्ट बैट पे आती है तो जोवा लिटिल सेकंड, सेकंड इनिंग में इंपैक्ट के तरफ पे रिप्लेस होंगे। अगर दिल्ली आती है तो दिल्ली सेकंड बैट पे यहाँ पे सरफराज अहमद यहाँ पे रिप्लेस हो सकते हैं। टीम काफी गुजरात की बैलेंस दिख रही है और हर मैच में इनके प्लेयर एक टारगेट बना के चल रहे हैं कि हर मैच में इनको परफॉर्म करना है, हर मैच में हिटिंग खेलना है, तो हिट करके खेल रहे हैं, अच्छा खेल रहे हैं। बात करेंगे साई सुदर्शन तो प्लेइंग इलेवन लास्ट में नहीं थे, लेकिन डीसी के अगेंस्ट जब मैच हुआ था अच्छा स्कोर किए थे। विजय शंकर को या इनको दोनों में से एक को रिप्लेस किया जा सकता है और विजय शंकर भी अच्छा कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि कोई चेंजेस करेगी। फिलिप साल्ट, ये आपको फैंटेसी टीम के लिए टिप्स दे रहा हूँ, फिलिप साल्ट को जरूर लेके चलिएगा। लास्ट तीन मैच में यहाँ पे जो कि देख सकते हो एवरेज स्कोर एक सौ छियानवे है पिच का और बैटिंग फ्रेंडली पिच है इस पिच के जहां अहमदाबाद मैच होने वाला है। नूर अहमद आठ विकेट ले चुके हैं अभी तक। राशिद खान दोनों स्पिनर गुजरात को एक शानदार परफॉर्मेंस दे रहा है। गुजरात को जीती जीत दिलाने में नूर अहमद राशिद खान से भी अच्छा बॉलिंग कर रहा है। लास्ट मैच कोलकाता का दिखा गया था जहां राशिद खान इकोनॉमिकल साबित हुए थे, हाई रेट से मार खाए थे। वही नूर अहमद अच्छा विकेट लेते हुए और कम रन देते हुए दिखाई देते। डीसी की बात करें, अक्षर पटेल भी बैटिंग कर रहे हैं, दो बैट्समैन ही चल रहे हैं, अक्षर पटेल और David Warner. David Warner last match में उतना खासा परफॉर्म नहीं किया था, दो तीन रन बनाया था शायद, लेकिन यहाँ पे डेविड वार्नर हर एक मैच में अगर ऐसा हो तो नेक्स्ट मैच में पचास मार के जाता है तो कैप्टन के लिए जा सकते हो। डेविड ईशांत शर्मा को अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, विकेट ले रहे हैं।
तो आप इन सब प्लेयर को पिक कर लीजिए। बाकी मेरा WhatsApp नंबर है, व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर लीजिएगा। टेलीग्राम मस्ट ज्वाइन कीजिएगा, 93194095 WhatsApp number है, आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिएगा। ड्रीम इलेवन के लिए जो मैं टीम बना के दे रहा हूं उसे ध्यान में रखिएगा और ये टीम काफी बैलेंस बनाऊंगा। फिलिप सॉल्ट, विद्यमान शाह, दोनों विकेट कीपर में दोनों के साथ जा सकता है। हालांकि विद्यमान शाह पिछला मैच में दो मैच से परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, चाहो तो ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन फिलिप सॉल्ट को जरूर पिक करना। David Warner, Shubman Gill, David Miller और यहाँ पे तीन बैट्समैन काफी है इस मैच के लिए, अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या और विजय शंकर। विजय शंकर या साई सुदर्शन जो आए उसको पिक कर लेना। राशिद खान, एन एच नोकिया, मोहम्मद सामी और ये जो कि टीम बना रहे हो तीनों आपको काफी बैलेंस टीम है। कुलदीप यादव के साथ भी जा सकते हो। कैप्टन मैं यहाँ पे शुभमन गिल को बना बनाऊंगा, डेविड वार्नर को वाइस कैप्टन। बारी अपडेट के बैटिंग फील्ड पिच है, अपडेट में कुछ चेंजेस होता है। फैंटेसी गुरु अन्ना के नाम से मेरा telegram channel है, जरूर ज्वाइन कीजिएगा। विक्रम मजेटिया के नाम से मेरा मेन telegram channel है जहां मैच के अपडेट होते हैं, तो वहां पे ज्वाइन कीजिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में आपसे।